ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है मकर राशी वालू अब सूरज की तरह चमकेगा आपका भग्य जया दोस्तो अब आपको भगवान शूरेदेव के असिरवास से 17 जुलाई से 23 जुलाई याने कि इन 7 दिनों में पांच सुब समाचार बड़ा सर्प्राइज मिलेगा या दोस्तो सारे काम छोड़कर वीडियो आप पहले देखें या दोस्तो भगवान शूरेदेव के असिरवास से इन 7 दिनों का समय आपके लिए बहुती अच्छा समय रहने वाला है या दोस्तो भगवान शुर्यदेव के असरवास से इन साथ दिनों में आपको अनेक प्रिकार की बड़ी-बड़ी खुशकबरी बड़े-बड़े लाब धनलाब और बड़े-बड़े सफलताओं की प्राप्ति होने वाली हैं जिससे आपका जीवन बदल जाएगा या दोस्त महत पापूर्ण रहने वाली हैं दोस्तो वीडियो का अगे शुरू करें सबसे पहले भगवान शुर्यदेव के सच्चे वक्ति से वीडियो को एक लाइक अभी करें कमेंट्स बोक्ष में जैस सुर्यदेव अवस्च्य लिकें जिससे भगवान शुर्यदेव का से 17 जुलाई से 23 जुलाई याने किन 7 दिनों का यह महत पापूर्ण समय दोस्तो अब समय पूर्ण तहां आपके पक्ष में वर्तमान में की गई मेहनत का पूरा फल अब आपको मिलेगा साथ ही आप अपने अंदर अदबुद आत्म विश्वास और आत्म बल महसूस करेंग सांती की चाह में किसी धर्मिक इस्थल में भी समय जल्द ही व्यतीत होगा मन में चल रही किसी दुविदा का भी शमाधान मिलेगा संतान दुवारा कोई सुब समाचार मिलने से घर में प्रसंता का माहूल रहेगा धन प्राप्ति की दिशा में किये गए आपके सारे प्लान सफलता हंसिल करेंगे अब आप बहतरीन तरीके से अपने कामकाजों को अंजाम देने में भी सफल रहेंगे अपनी छुपी पिरतिभाओं को समझें और उनको सही दिसा में लगाएं भाईयों के साथ किसी महत्वपूर्ण मुद्दे पर शकार अत्मक विचार विमर्स भी होगा जल्द ही आपके लिए एप्रतियासित लाब की इस्तिती बन रही हैं इसलिए आप अपने आने वाले समय का सद्यूप्योग करें लंबे समय से चले आ रहें किसी तनाव और चिंता से अब आपको राहत मिलेगी धार्मिक इस्तान में जाने का भी जल्द ही प्रोग्राम बनेगा दोस्तों आपके लिए यह समय बहुती लाबकारी हैं अपने उद्रसों पर आप ध्यान केंद्रित रखें दोड धूप की अधिकता रहेगी परंतु कारों की सफलता आपकी ठकान को भी दूर कर देगी अनुबबी लोगों के साथ समय व्यतीत करने से कुछ बहतर आपको सीखने को भी मिलेगा अगर कोई सरकारी काम रुका हुआ है तो उसे पूरा करने के लिए योजनाई भी मनेंगी सबी प्रकार के रिस्तों में सुधार आएगा और चारों तरफ से आपको खुसिया महसूस होंगी घर के रख रखाव तता साज सज्जा सम्मंदित कारों में भी समय व्यतीत होगा साथ ही साथ किसी भी व्यक्ती के साथ बात चीत करते समय आप सावधा नी बरतें कोई नकार अतमक बात आपसे सम्मंदों को खराब कर सकती है आलस की वज़े से काम को कुछ टानले की भी प्रबर्ती रहेगी विध्यार्ती वर्ग अपनी पढ़ाय के प्रती जादा एकागर चित रहें कभी कभी आतम विश्वास में कमी तथा आलस की वज़े से बनते कामों में भी रुकावट आ सकती है अपनी नकार अतमक कमियों को दूर करके आप भेतरेन रिजल्ट प्राप कर सकते हैं दोस्तों के साथ जादा गुमने फिरने में भी समय व्यर्थ आप ना करें समय का सद्यू प्योग करें दोस्तों साथ इसाथ कोई एप्रिय समाचार मिलने से मन व्यतित रहेगा किसी भी महत्पपूर्ण वस्तू के चोरी होने या फिर गुम हो जाने का भी बह है कई बार किसी मुद्दे पर जादा सोच विचार करने की वज़े से कोई महत्पपूर्ण उपलब्दी भी आपके हाथ से निकल सकती है थोड़ा सावधान रहें शेयर, शक्टा, आदी में किसी प्रिकार का आप निवेश ना करें तथा साती सात किसी अंजान व्यक्ति से वाद विवाद में भी आप ना पड़ें, घर में महबानों के आगमन से कुछ महत्पूर्ण काम भी रुख सकते हैं इसलिए अपने कामकाज के प्रती सजग रहें साती सात पुराने जगडे दोबारा उभर सकते हैं पढ़ाई कर रहें, बच्चों में कुछ सफलते हैं भी प्राप्थ होंगी कभी कभी आपकी सक करने की प्रवर्ती आपके लिए परिशानी का कारण बन जाती है इसलिए अपनी सोच को शकारतमक बना कर रखें आपके लिए हितकारी रहेगा दोस्तों बात करें आपके प्रेम जीवन की तो परिवारिक सदस्यों के साथ मनोरंजन तता सौपिंग में समय व्यतीत करने से आपसी संबंदों में और अधिक मधुर्त आएगी कामकाज के साथ साथ परिवार के सभी सदस्यों के ध्यान रखना भी आपका दायत्व है किसी गलत फैमी की वज़े से घर में किसी सदस्यों के साथ मदबेत हो सकते हैं पति-पत्नी में आपसे समंजस का भाव विद्धमान रहेगा परिवारिक व्यवस्ता को बनाए रखने के लिए अपने क्रोध पर नियंतर रखना भी आपके लिए अति आवशक है रिष्टेदारों से संबंदित कोई सुब सूचना मिलने से घर में उतसब भारा माहुल रहेगा प्रेम संबंदों में भी और नजिदी की आएंगी पति-पत्नी से संबंद मधुर रहेंगे प्रेम संबंदों में अपने साथी के प्रती इमांदार रहें वेवारी के संबंद मधुर रहेंगे परन्तु मित्रों से अधिक मेल जोल रखना आपसी संबंदों में परेसानिया उत्पन कर सकता है दोस्तों बात कर लेते हैं आपके वेवसाइक केरियर की तो वेवसाइक दृष्टी कोण से समय पूरता आपके पक्ष में है आप किसी भी तरीके से अपने काम को निकलवाने में शक्षम रहेंगे नौकरी पेसा लोगों को भी अपना काम कुसलता से पूरा करने पर सीनियर आफिसरों से शकार अत्मक परिणाम हासिल होंगे सहयोगियों और कर्मचारियों के साथ संबंद मदूर बना कर रखे जिस कार्रों को आप सहज और सरल समझ रहे थे वे बहुती मुस्किल भरा होगा इसलिए अपने कार्रे के प्रती पूरी तरे से एकागर्चित रहने की आपको आवशक्ता है नोकरी पेसा व्यक्ती अपनी फाइल वे दस्तावेज बहुती अधिक समाल कर रखें कार्यचित्र में शांती प्रियत तरीके से काम संपन होते जाएंगे तथा अपनी जिम्मेदारियों का भी कुछ नए व्यवेसाइक अनुबंद आपको प्राप्त होंगे पेपर वर्क करते समय बहुती आपको साबधानी बरतनी की आवशक्ता है जरासी भी लापरवाही नुकसान दायक साबित हो सकती है इस समय कार्ये की गुणवत्ता को और अधिक बहतर करना अति आवशक है प्रापर्टी संबंदित कारों में सफलता मिलेगी तथा वैपार को आगे बढ़ाने के लिए भी कुछ महत्पपून योजनाय बनेगी और सफल भी होंगी नौकरी में अपने लक्षय को प्राप्त कर लेने से आपको राहत भी मिलेगी कार्य छेत्र में धन टापते के लिए किये गए नए अनुबंद विख्षित होंगे तथा नए योजनाय बनेंगी रुके हुए सभी कार्य भी आपके निवटेंगे कोई नया काम शुरू करने से पहले अपने घर के अनुबबी व्यक्तियों की सला अवश्य ले आपके लिए लाबकारी रहेगा दोस्तों बात करें आपके स्वास्त की तो स्वास्त के दरश्टी कौन से कफ और खासी की वज़े से गले में और छाती में सूजन महसूस होगी लापरवाही बिलकुल भी आप ना करें और उचित इलाज लें साती सात अत्यादिक काम की वज़े से ठकान वे कमजोरी महसूस होगी समय समय पर आराम भी लेना आपके लिए आवश्यक है साती सात अपने खानपानबर भी आप विसेश रूप से ध्यान दें तला हुआ भोजन आप ना करें परेज करें सुपाच्य भोजन करें जो आपके स्वास्त के लिए बहुती अच्छा रहेगा साती सात अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वियाम करें सुस्त रहें